वाल फोक्स वाचिंग कपल डाइमिक्स एंड दिस विकास शौदरी हो यह आज जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे बड़ा इंट्रस्टिंग है और वह है कि क्या आप एक कुल्ड हस्बेंड है एक कुल्ड क्या होता है और कुल्ड हस्बेंड अगर आप है तो आपको की सब्सक्राइब को द्यान रखना है टॉपिक इंट्रस्टिंग है में भी आपको लग सकता है कि यारी कैसी चीज़े आप बताने लगे आजकर विडियोस में बट यह जानी दोस्तों यह कपल एड़केशन का बहुत इंपॉर्टन पार्ट है विकस हम लोगों की फैंटेसी क का कोई एंड नहीं है राइट एक फैंटेसी के तौर पर हम लोग बहुत आगे निकल चुके हैं आप यह लॉड़ फैंटेसी यह लाइक फैंटेसी आफ एविंग सेक्साइब बीच एविंग सेक्साइब बात करना इसलिए जरूरी है क्योंकि कई सारी ऐसी चीज़े हो रह की वज़़े से कई सार ऐलेशन्छिफ में डिस्तेबंस हो रहा है इसके लावा कई सारे गलत फाइदे भी उठाए जा रहे हैं इसले की चीज़ों में तो इसके बारे में जान लेनीन हो ज़ुट बैसिकली क्या होता है को कोड बैसिकली वो होता है जो इस चीज में प्लेज इस समय उन्हें जो मज़ा आता है जो ठीलिंग एक्सपीरियिंस फींच देती है चीज को जी ने के लिए उस उस मज़े को लेने के लिए जो व्यक्ति अपनी वाइफ को किसी की बिशार बिजता है किसी को सेक्स करेंड लेगा उसे को व्रॉप कहते हैं कई बार ये लोग उस एक्टिविटी से जो विक्ति अपने आपको थ्रीलिंग एक्सपीरियंस महसूस करवाता है जिसे अच्छा लगता है उसे कुकूल कहते हैं अब कुकूल आपको कई बार ऐसा लगेगा कि यार यह क्या चीज से चल रही है सोसाइटी में यह सब किस लेबल पर हम चले गए बट साथ नहीं होती है और我就 कई लोगों को आते है कई सारे लोग जो Matchup को अपनी वाइफ से मजे में जीते रहना चाहते है तो अगर आपको ऑपको कि सतरी की थौ्ट यहाते हैं तो पहली चीज़ की यह abnormal नहीं है यह सिर्फ आपके साथ नहीं होता ऐसे बहुत लोग दिन के साथ होता है अब इसको लेकर चार ऐसे questions है जो आपके मन में आ सकते हैं जनको जानने कि आपको बहुत है और लास्ट वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि वो क्या opinion है मेरी अगर आपको को गोल्डिंग करनी चाहिए कि नहीं चाहिए बैसिकली इस activity को सब्सक्राइब क्या ऐसा सुचना psychological illness है यह एक sex disorder है या फिर नॉर्मल है तिक यह सब सब्सक्राइब की जैसे हर फैंटेसी के शुरुआत हमारे ब्रेन से होती है इसमें आपनार्मल कुछ भी नहीं है कि कई लोग है जो इस सब्सक्राइब करते हैं और उनको यह चीज ठ्रेलिंग प्रोवाइट करता है तो यह नॉर्मल है यह बहुत बड़ा गंजन नहीं है इस सब्सक्राइब को आता होगा यह अगर आप सुन रहे हैं तो आपको इसा लग रहा होगा कि ऐसा करने वाले जिन्हें ठीक कामनी लगता उनका मानना है कि आपकी सेक्शल फैंटेसी आपके प्यार के आगे चली और आप अपनी वाइफ को किसी और के साथ देखने में भी इत्राज नहीं कर रहे हैं या आप उसे और किसी और के साथ शामिल कर रहे हैं आप उसके साथ यह मॉरालिटी वाली को एक्टिविटी कर रहे हैं इस तरह से वो लोग सोचते हैं सेकंड कई सारे लोगों को मानना है कि हैल्दी म्यूच्वल अंडेस्टांडिंग के नाम पर आप अपनी वाइफ से प्रॉस्टिटीशन वाले काम करवा रहे हैं आप उसे किसी के भी पास भेस दे रहे है यह वो लोग सोचते हैं जो इस चीज नहीं मानते हैं जो लोग इस चीज को ठीक समझता है या इस चीज को करना चाहते हैं उनका पॉइंट अफ दुख्या है उन्हें ऐसा लगता है कि टेक अलोट ऑफ कॉन्फिटेंस कि आप अपनी वाइफ को किसी और के साथ देखें और उनमें वो है उनने वो चीज़ को जुटाया है राइट फॉर हैविंग फन और अफकॉर्स वो सोचते हैं कि इससे उनकी वाइफ का प्लैजर भी बढ़ेगा वो भी इस चीज़ को एंजॉई करेंगी और अफकॉर्स अगर उसे उस चीज़ में मज़ा आता है या उसे वो ची यह चीज़ों को भी समझते हैं और हम जो सेक्शुल एक्टिविटीज होती है उसको सिर्फ इना रखते हुए उसे एक फन का एक्टिविटी समझते कर जहां तक हमें जाना है यहां इसा लगता है कि हमें यह किया जा सकता है यह इसको एक्स्प्लोर करना चाहिए हम कर लेते है तो इस पर दोनों राई है बैसिकली अच्छा है बुरा यह सिर्फ आपके दिमाग में आपको लगता है सही है आपको लगता है तो फिर गलत है यह डिसिजन ले लेना क्योंकि जैसे से मॉडरनाइजेशन आ रहा है लोग सेक्स को बहुत एक्सलूर कर रहे हैं इसमें वह सारी चीज़ों को ट्राइब करें अगर आप सही और गलत के पेमाने पर देखने जाएंगे तो हजारों चीज़ें गलत हो लिए बड़ आपको लगता है कि आप एक ऐसे एरिया में या इसे जोन में कैसे बैक्राउंड से आते जहां पर यह सब चल सकता है तो फिर चल सकता ह अगर आप दोनों आपकी सेक्शनल लाइफ को एक्स्प्लोर करने वाली माइंड शूट रखते हैं तो तो फिर यह किया जा सकता है आपके एक ओल्ड स्कूल गर्ल है तो आपको बिल्कूर नहीं करना चाहिए आज नहीं तो कल आपको दिक्कत दे सकता है तीसरा अगर आपक अगर आपकी वाइफ जो है वो प्रॉब्लम औरियंटेट वीमन है अगर वो सॉल्यूशन पर प्रॉब्लम पर ज्यादा फोकस करती है अगर वो हर चीज का इशू क्रीट करती है तो भी आपको इस तरह की चीज बिल्कूर नहीं करनी चाहिए वो आपके रिलिशंचिप के लिए बूरा हो सकता है और च्छटा और बहुत इंपॉर्टेंट कि कई बार आउट आउट करें कि हम आसा करना जाते है वह ऐसा करें क्या है वह अगैसा करें आउट पर एक्साइट 1500 कि पर थेक लिए खिटेंच कर देपल बढ़ता हुद चरिक रिचांग हो सकतें जो चोती लेने बाद जरूरी है वो यह कि वो क्या प्रिकॉशन से जो लेने की जरुवत है यह सवाल बहुत इंपोर्टन है इसके जवाब भी बहुत इंपोर्टन है पर इस सवाल में कहीं सारे पेच है क्योंकि कई सारी इसे चीज़ हैं जिसको आपको खुद बहुत समझना आप उस सिचुवेशन को देखते हुए पर फिर भी जो मेन इशूस है वो यह है की पीपल इंडिया नॉट सुवल बिग इस आप इसकी वीडियो बना ले हैं आप उसकी कोई ऐसी चीज़ यूस करने जिसके वाजी आप उसको फाइदा उड़ा सकें राइट और यह इंसे क सब्सक्राइटी हम थोड़ा सा से फॉर सेफिर साइड हम कोई ऐसी चीज़ करते हैं कि हमने को चैटिंग सब्सक्राइब कर ली है कि हमने कोई वीडियो बना ली है आज तो ठीक है पर कभी भी कोई गलती की वज़ए से वह यहां वाँ शेयर हो जाता है या वह बाहर चले ज चीज की जब आप अपनी वाइफ को इस चीज के लिए कंविंस कर रहे हैं तो कहीं यह ना हो जाए कि आपकी वाइफ क्योंकि ओल्ड स्कूल तेंकिंग की है उसे सब चीज बिल्कुल ठीक नहीं लगती है और इसके चलते वह आपको लेकर एक बहुत बद्धी राय बना ले एक यसी राय बना लेगी और मेरा हजबंड कैसा इंसान है वह ऐसा सूज भी कैसा लगता है इस तरह की चीज़े होने से आप हमेशा के लिए एक रेपूडेशन खो देंगे या फिर एक बड़ा डेमेज आपकी इमेज को अपनी वाइफ की नसर में हो जाएगा एक होती चीज़ कि अगर आप फिर भी इस एक्टिविटी में जाना चाहते हैं तो कोशिश करिए आप ऐसे विक्ति को इन्वाल करें जो आपके कॉंटेक में नहीं है अगर आपके जान पैचान में है आपके दोस्तों में है तो यह बहुत एंबराइसिंग बाद में हो सकता है यह थोड़ा सा प्रॉब्लम दे सकता फ्यूचर में अगर ऐसा विक्ति जिसे आप जानते ही नहीं कोई बाहर का है तो फिर भी ठीक है पांचवी चीज की मेडिकल हिस्ट्री अगर सामने वाले कि आपको पता नहीं है तो थोड़ा सा केरफूल लेने की जर्वत है कई सारी इसे बिमारियां जो सेक्श्वल इंटरकॉर्स या इस तरह की चीज़ा होने की वज़े से फैलती है तो उसको लेकर कहीं आप दोनों किसी चपेट मना आ जाए और पांचवी चीज की अच्छा होगा अगर आप अबरोड जाए और प्रोफेशनल्स की हेल्प लें या फिर लोगों को यूज करें जो इनकामों के लिए ही अवैलेबल और आप अपने जिन्दगी को महां जाकर एक्स्प्लोर कीजिए महां सारे मज़े कीजिए और वापस अपनी पुरानी दुनिया में लोट आईए और सारी चीज़ों को ठीक कर लीजिए यह चीज भी की जा सकती ह की वो कभी खदम नी होंगी वो घवरिटी ही चली चाहेंगे कहां तक आप पूरा उैनकरते रहेंगे कहीं तो जाकर रूख नहीं हम कोशिश करें। यह ना ही हो फिर भी अगर होता है तो आपको तीन पी का ध्यान रखना पड़ेगा फॉर्स्ट कीप प्रिकॉशंस सेकेंड कीप पीशिंस एंड थर्ड कीप प्रिपेसी इन तीन बातों का खूब ध्यान रखने की जरुबत है चोती चीज की आपके बैकराउंड पर करनी है आप बहुत ही चोटी जगह से आ रहे हैं जहां पर यह सूचना ही मनुश सा लगता है तो आपको यह चीज नहीं करनी चाहिए अगें का कोल्डिंग हर किसे के लिए नहीं है जिसके लिए नहीं है उसे हमेशा बुरी लगेगी वह उसे घटिया समझेगा राइट आपके समझ में आया होगा और इस तरह की कई सारी चीज़ें हैं जो साइटी में चल रही हैं वाइफ स्वापिंग सिर्फ एक बार मैं राज तू विकी क्या क्या ख्याल है हाँ लेजब गेज को लेकर भी बहुत तारी चीज़े हैं ट्रांजेंडर्स को लेकर भी कई साई अगर आप चाहते हैं कि इन चीज़ों के बारे में भी हम एजुकेशन वीडियो बनाएं इंफॉमेशन को लेकर आएं तो इस वीडियो को लाइक करें कॉमेंट करें और मुझे बताएं कि यह कैसा जा रहा है और आपके काम आया होगा अट्सॉल थैंकिस तो मच और गड़ जा आपके साज मुपे के बाड़ने में जाएं पहले को रहा हृग स्पल्सॉल था करें चाहारोगा रहादाा संगल में झादा प्ला आपकत।